आज हम बनाएंगे kundru aloo ka bharva। मसाले में मैंने क्या यूज़ किया है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिख दिया है, वहाँ से आप देख सकते हैं। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, पैन में इन सारे खड़े मसालों को गरम कर लेंगे। अभी मैंने मेथी और Black Paper डाला है, उसके बाद मैंने Dhaniya डाला है। इन सबको थोड़ा सा रोस्ट करेंगे। उसके बाद फिर हम जीरा, सौंफ और Kalonji ये तीनों को डाल करके इनको भी अच्छे से रोस्ट कर लेंगे। इनको सारे को रोस्ट करने के बाद हम इसे ठंडा होने के लिए रख देंगे। अभी ये जब तक ठंडा हो रहा है तब तक कि हम एक आलू को कट कर लेंगे। आलू को हमको मीडियम साइज़ में कट करना है, सारे पीसेस एक साइज़ के होने चाहिए, तभी ये अच्छे से पकेगा, वरना एक कच्चा रह जाएगा और एक पक जाएगा। अभी दूसरे आलू को भी हम इस तरीके से कट कर लेंगे। कट करने के बाद हम कुंदरू में इस तरीके से कट लगाएंगे, थोड़ा डीप कट लगाएंगे सो that कि हम मसाले को डीप तक भर सकें। आपको भी ऐसे ही कर लेना है। ये देखिए, अभी हम खड़े मसालों को जो भुने थे इनको अच्छे से कूट लेंगे, थोड़ा दरदरा कूटेंगे। ये देखिए, आपको भी ऐसे ही कर लेना है। ये देखिए, रेडी हो गया। अब हम लहसुन और मिर्ची को भी इस तरीके से पेस्ट बना करके वो भी उसी में डाल देंगे। इसको डालने के बाद आप इसमें थोड़ा सा हल्दी डालिए और फिर थोड़ा सा नमक डाल के थोड़ा पानी डाल दीजिए। अभी इसका पेस्ट तैयार हो गया है। पानी थोड़ा सा ज़्यादा हो गया है, आप थोड़ा कम पानी डालिएगा। अब आपको क्या करना है, वन बाय वन सारे कुंदरू में ऐसे अंदर फिल करना है। ओके, आप एक पतला सा स्पून ले लीजिएगा और उससे अंदर तक डालिएगा, अदरवाइज़ ये मसाले, अ, पकते समय सब बाहर आ जाएंगे और अंदर से खाली रह जाएगा। तो इस तरीके से आपको दबा के अंदर तक इसको भरना है। इसी तरीके से आपको सारे कुंदरू में भर लेने हैं और आलू में भी आपको ऐसे ही ऊपर से लेप लगा लेना है। अभी आप देखिए जैसे मैं कर रही हूँ सेम आप भी ऐसे कर लीजिएगा। ये देखिए मैंने आलू में कर लिया। अभी आपको पैन में तेल डालना है। तेल को गर्म होने दीजिए अच्छे से। उसके बाद वन बाय वन करके हम आलू को इस तरीके से प्लेस कर लेंगे। तो सबसे पहले आलू को लगाना है साइड में, उसके बाद फिर जगह मिलेगा आप वहाँ पे आप कुंदरू लगा दीजिए। इस तरीके से देखिए जैसे मैं कर रही हूँ ऐसे ही आप करिएगा, आपका भरवा बहुत अच्छा बनेगा। इसे 10 मिनट के लिए ढक दीजिए। ये देखिए मैंने टमाटो में भी स्टफिंग कर लिया है, ये बहुत टेस्टी आता है। अभी इसको 10 मिनट के बाद मैंने ओपन किया है। अब देखिए इसको मैं वन बाय वन सारे आलू को और कुंदरू को सबको ऐसे पलट दूंगी तो ये दोनों साइड से अच्छे से सिक जाएंगे। आपको भी ऐसे बीच-बीच में इसको करते रहना है। उसके बाद जब सब पलट जाए इसको फिर से ढक दीजिएगा। ढक के फिर से 5 मिनट बाद ओपन करिए। ये देखिए मैंने फिर से 5 मिनट बाद ओपन किया है तो इस तरह ये सारे अच्छे से सिक गए हैं।
अभी इस टाइम पे आपको क्या करना है, आपने जो स्टफिंग के लिए मसाला बनाया था उसमें से थोड़ा मसाला बचा लीजिएगा ताकि इस टाइम पे आप उस मसाले को ऊपर से स्प्रेड कर सकें। ये देखिए, जैसे मैंने बचा के रखा हुआ था ये ऊपर से डाला है। इस ऐसा करने से इसमें एक अलग सा टेस्ट आता है। और ये मसाले ऐसे डालने के बाद इसको अच्छे से चला दीजिए ताकि ये सब पे स्प्रेड हो जाए, सारे अच्छे से लग जाए सब पे। उसके बाद आपको ज़्यादा देर इसे पकाना नहीं है, एक मिनट तक पकाना है। एक मिनट से ज़्यादा मत पकाइएगा, अदरवाइज़ आपके मसाले जल जाएंगे। अभी देखिए ये अच्छे से रेडी हो गया है। अब इसे आप सर्व कर लीजिए, एक बाउल में इसे सर्व करिए। और ये देखिए बहुत ही अच्छे, इससे अच्छी स्मेल आ रही है। आप ही अपने घर पे इसे ज़रूर ट्राई करिएगा। लास्ट में ये देखिए जो मैंने स्टफिंग किया था टोमेटो को, वो देखने में भी बहुत सुंदर लगता है और ये खाने में भी उतना ही ज़्यादा स्वादिष्ट होता है। आप भी इसे ज़रूर ट्राई करिएगा और बताइएगा कैसा लगा आपको। Thanks for watching.